अपने को न जोड़ पाते हैं न हम खुद के साथ जी पाते हैं हम अपने आप से कटाफ हो चुके हैं योग और किसी से जोड़े या न जोड़े अपने आप से जोड़े और इसलिए योग हमारे लिए शारिनिक आध्धात्मिक और सामाजिक चेतना का केंद्र बिंदू बन गया स्वारीक स्वस्थता देता है आध्धात्मिक अनुभूती के लिए मार्ग बना सकता है और समाज के साथ संतुलिति बहवार करने की हमें शिक्षा देता है और इसलिए मैं चाहूंगा इस योग को विवादों में टाले बिना जन सामान्य की भलाई के लिए और इहीं लोग की सेवा के लिए परलोग की सेवा के लिए नहीं परलोग के लिए संप्रदा है धर्म है प्रम्परा है गुरु महराले बहुत कुछ है योग इह लोग के लिए स्च्छंता बढ़ाने के लिए है डायाबिटिस और योग सबी योग की दुनिया के लोग जो भी ज्ञान उनके पास है तरीक उनके पास है साल भर योग की बाकी चीज़े तो चलेगी लेकिन ये प्रमूख होगा भारत में डायाबिटीस के संख्या बढ़ रही है योगी के द्वारा डायाबिटीस से मुक्ति मिले या न मिले लेकिन उसको कंट्रोल तो किया जा सकता है भारत सरकार की तरफ से मैं आज दो एवर्ड गोशित करने जा रहा हूँ अगले वर्ष जब 21 जून को आंतरराश्ती योग दिवस मनाये जाएगा तब भारत की तरफ से यह दो एवर्ड के लिए चैन होगा उनको एवर्ड उसी समाहरों में दिया जाएगा एक आंतरराश्तियस तरपर योग के लिए उत्तम काम हो रहा हो उनके लिए एवर्ड दूसरा भारत में हिंदुस्तान के भी तक योग के लिए जो उत्तम काम होता होगा उनके लिए एवर्ड एक आंतरराश्तियस योग एवर्ड एक राश्तियस योग एवर्ड प्यक्ति संस्ता हर को इसमें जूड़ सकते हैं उसकी जो एक्सपर्ट कमिटी होगी वह उसके नियम बनाएगी उसके तौर तरीके बनाएगी जूरी ताय करेगी लेकिन विश्व भर में जिस प्रकार से अनेक अनेक ग्लोबल एवर्ड की भावाई होती है याउंदू